हेलो फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं Treatment of JLP की इन Partnership. JLP का क्या ट्रीटमेंट होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़े ध्यान से देखिएगा। फुल फ्लैश क्वेश्चन में एक नंबर की हिडन एडजस्टमेंट आ सकती है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हमारे पास समझना होगा कि Joint Life Policy होता क्या है। बड़े सिंपल से एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। Suppose there are three partners A, B and C, ठीक है। अब तीनों ने एक दिन बैठ के सोचा कि यार अगर खुदा ना खास्ता किसी एक की भी डेथ हो गई, चाहे ए की डेथ हो गई, चाहे बी की हो गई, चाहे सी की होगी, तो होगा क्या, जिसकी डेथ होगी उसके एग्जीक्यूटर जो है वो अपना शेयर मांगेंगे रिस्पेक्टिव पार्टनर का, और उससे रिमेनिंग पार्टनर्स के बिजनेस पे फर्क पड़ेगा। जैसे आज तो तीनों पार्टनर है, ए भी पार्टनर है, बी भी है और सी भी। सपोज कल दिन ए की डेथ हो जाती है, ठीक है, तो होगा क्या, जो एग्जीक्यूटर ऑफ ए है वो will demand for A's share, हाँ या ना, ए के शेयर की वो डिमांड करेंगे, will demand for A's stake in firm, जितना फर्म में हिस्सा है। अब बी एंड सी जो कि रिमेनिंग पार्टनर्स बचेंगे, ऑब्वियसली अगर ए को हिस्सा दे देंगे तो that will affect the working capital of business, working capital of firm at that time, क्योंकि ऑब्वियसली आपने ए को एक अच्छा खासा हिस्सा दे दिया उसके एग्जीक्यूटर को जो उसका बनता था, तो बिजनेस में कहीं ना कहीं पैसा जो है वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और जब वर्किंग कैपिटल अफेक्ट होगी तो that may affect the functioning of business. इससे हो सकता है कि बिजनेस की जो फंक्शनिंग है वो भी क्या हो जाए, इफेक्ट हो जाए। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया, एक Joint Life Policy ले ली। Joint Life Policy क्या होती है, एक तरह से इंश्योरेंस पॉलिसी होती है। उसके अंदर बेसिकली जो इंश्योरेंस कंपनी होती है वो प्रॉमिस करती है कि in case of death, in case of death of any partner, किसी भी पार्टनर की अगर डेथ हो जाती है, इसलिए जॉइंट बोला जाता है तीनों के नाम पर, in case of death of any partner specified amount will be provided to firm, will be provided to firm, specified amount दिया जाएगा। तो होगा क्या, अगर एक ही डेथ हुई सपोज और वो स्पेसिफाइड अमाउंट जितने की भी उन्होंने पॉलिसी ली है, ऑब्वियसली वो डिपेंड करता है फर्म का लेवल क्या है, आप 10 लाख की भी ले सकते हो, 10 करोड़ की भी ले सकते हो, 100 करोड़ की भी, जितनी बड़ी पार्टनरशिप फर्म होगी उतना बड़ा JLP का अमाउंट होगा। तो इनकेस डेथ हो गई एक ही और फर्म ने अगर JLP ले रखी है तो होगा क्या, वो स्पेसिफाइड अमाउंट फर्म को मिल जाएगा, जिससे जिस पार्टनर की डेथ हुई है उसकी उसका स्टेट डिस्चार्ज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। समझ में आ गया? शो तो सबसे पहले it's a insurance policy, हाँ या ना।
एंड वी नो जो इंश्योरेंस पॉलिसी होती है उसका हर साल हमें क्या पे करना पड़ता है, पे प्रीमियम। अरे निकम्मो, प्रीमियम नहीं पे करना पड़ता इंश्योरेंस पॉलिसीज का, हाँ या ना। तो अब जब इंश्योरेंस पॉलिसीज का हर साल प्रीमियम पे करना पड़ता है तो उसका ट्रीटमेंट किस तरीके से होता है, पूरी JLP का ट्रीटमेंट किस तरीके से होता है, वो हम सारी बातें एक एक करके अब हम डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। समझ में आ गया? शो देखिए, सबसे पहले एक चीज़ आप समझिए, जो इंश्योरेंस पॉलिसी आप लेते हैं उसकी एक वैल्यू होती है जिसको आप इंश्योरेंस वैल्यू भी बोल सकते हैं। इंश्योरेंस वैल्यू सपोज 10 लाख रुपए, कितनी है सपोज 10 लाख रुपए, हमने 10 लाख रुपए की इंश्योरेंस पॉलिसी ली। पॉइंट नंबर 2, अगर आपने 10 लाख रुपए की इंश्योरेंस पॉलिसी ली है तो उसका एक टेन्योर होगा कि ये 10 साल की लाख की पॉलिसी आपने कितने साल के लिए ली है, जैसे आपने 5 सालों के लिए ली है या आपने 10 सालों के लिए ली है या आपने ये 20 सालों के लिए ली है, ठीक है। जितनी ज़्यादा बड़े ईयर्स के लिए लेंगे उतना प्रीमियम का अमाउंट कम होगा। तीसरा, every year firm will pay the premium, firm को जो है प्रीमियम पे करना पड़ेगा इसका, हाँ या ना, श्योर। और देखिए इसके अलावा जो चौथा पॉइंट है, फुल अमाउंट ऑफ पॉलिसी, जो अमाउंट ऑफ पॉलिसी है जो कि इस केस के अंदर मैंने आपको बताया है 10 लाख रुपए है, ठीक है, ये रिसीव होगा दो सिचुएशंस के अंदर। एक ऑन मैच्योरिटी, ऑन मैच्योरिटी मतलब जब जो टेन्योर ऑफ पॉलिसी है वो एक्सपायर हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, व्हेन पॉलिसी पीरियड एक्सपायर्स, ठीक है, या ये आपको मिलेगा on death of any partner. इसका मकसद यही है, ये सुनो। तो सिर्फ दो ही केसेस के अंदर फुल वैल्यू जो है वो मिलती है, that is on maturity and second is on death of any partner. But अगर किसी भी तरीके से न्यू पार्टनर का एडमिशन हुआ या रिटायरमेंट हुई, ठीक है, एडमिशन हुआ या रिटायरमेंट हुई, तो उस केस के अंदर जो है हमें पॉलिसी सरेंडर करनी पड़ती है। Now what is this surrender of policy? Surrender of policy क्या होता है कि basically policy will be discontinued, आगे उसे कंटिन्यू नहीं किया जाएगा, पॉलिसी विल बी डिसकंटिन्यूड। उसका कारण है, ध्यान से समझिए क्यों। देखिए एडमिशन के केस के अंदर, और मैंने कंटिन्यूड लिख दिया, this will be policy will be discontinued. बड़े ध्यान से समझिए जो आपको बता रहा हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पॉलिसी विल बी डिसकंटिन्यूड। अब क्यों discontinued? Let us take an example of admission. Suppose A and B partner थे, इन्होंने अपने नाम पे JLP ले रखी थी, ठीक है। तो अब सी न्यू पार्टनर आ गया, तो न्यू JLP आपको लेनी पड़ेगी ए, बी और सी के नाम पे। तो ये जो ओल्ड JLP थी ए एंड बी की, इसको हमें क्या करना पड़ेगा, ख़त्म करना पड़ेगा और एक न्यू JLP हमें करवानी पड़ेगी ए, बी एंड सी। तो ओल्ड JLP ख़त्म करने का मतलब क्या है कि आपने अपनी पुरानी पॉलिसी सरेंडर कर दी, समझ में आएगा। सेम वे रिटायरमेंट हुआ, ए बी सी पार्टनर थे, सी डिसाइडेड टू रिटायर, तो पॉलिसी थी ए बी सी के नाम पे, अब सी तो है ही नहीं फर्म के अंदर, तो now we need to surrender the old policy, yes और नो। और ए और बी अगर चाहें तो फ्यूचर में न्यू पॉलिसी ले सकते हैं। तो खैर हमें न्यूज़ में तो नहीं जाना अभी। सरेंडर ऑफ पॉलिसी क्या होता है कि हम अपनी existing policy, existing policy of partners is discontinued, ठीक है, उसको क्या कर दिया जाता है, डिसकंटिन्यू कर दिया जाता है। अब जब आप सरेंडर करते हो तो आपको मिलती है नॉट द फुल वैल्यू, उस समय हमें मिलती है सरेंडर वैल्यू ऑफ पॉलिसी। अब ये सरेंडर वैल्यू ऑफ पॉलिसी क्या होता है सर, देखिए सपोज मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। आप हर साल प्रीमियम पे कर रहे हैं, तो अगर आपकी पॉलिसी 20 साल की, आपने 20 साल तक प्रीमियम पे किया तो आपको जो पूरा अमाउंट है पॉलिसी का वो मिल जाएगा। बट अगर आप 20 साल से पहले कभी भी पॉलिसी को सरेंडर करते हैं तो आपने जितना पैसा जमा करवाया होता है लगभग उसका 70 से 80% ही पैसा आपको रिफंड होता है। सिर्फ 70 से 80% पैसा ही आपको रिफंड होता है अगर आप इन बिटवीन जो है वो अपनी पॉलिसी को सरेंडर करते हैं। तो सरेंडर वैल्यू ऑफ पॉलिसी जो है वैसे आपको हमेशा क्वेश्चन में गिवन होगी, दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, बट मैंने आपको बता दिया कि इन बिटवीन अगर आप कभी भी अपनी इंश्योरेंस पॉलिसी सरेंडर करते हैं तो जितना आपने अमाउंट डिपॉजिट करवाया होता है अभी तक एज ए प्रीमियम, उसका 70 से 80% आपको कंपनी रिफंड दे देती है, which is called as surrender value. ठीक है जी, श्योर। चलिए अब यहाँ पर हमने एक बेसिक पॉइंट्स तो सारे के सारे समझ लिए कि एग्जैक्टली JLP होता क्या है। अब मैं बात करने जा रहा हूँ अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ JLP की। जितना मैंने आपको बताया इसे अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए और सब आपके दिमाग में अच्छे से बैठा हुआ होना चाहिए, तभी आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो जो है बच्चों समझ में आएगी। Thank you.